नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now India के प्रेशर ने जेन्युइनली यहाँ पर काम किया है और russia का जो स्टेट कंट्रोल्ड मीडिया था इसने वो kashmir वाली डॉक्यूमेंट्री का ट्रेलर डिलीट कर दिया है और उस डॉक्यूमेंट्री को ऑल टुगेदर अभी पोस्टपोन भी कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है द प्रिंट का, Russia state media, Russian state media outlet removes trailer of film equating Kashmir and फिलिस्तीन, साइट्स थ्रेट्स। अब देखो, अब ये जो सारी कंट्रोवर्सी है इसके बारे में मैंने आपको बताया था एक वीडियो में जो मैंने अपलोड करी थी 6 फरवरी को। इस वीडियो के करीब 7,77,000 के आसपास व्यूज़ है, तो मैं अज्यूम करूंगा कि आपको काफ़ी हद तक इसका बैकग्राउंड पता होगा कि russia का जो स्टेट बैक्ड मीडिया है इसने एक एंटी इंडिया वीडियो पब्लिश करी ट्विटर, फेसबुक और जगह, और यह वीडियो एक ऐसे टाइम में पब्लिश करी गई थी जब Imran Khan बहुत ही जल्द russia को विजिट करने वाले थे। तो russia को यह समझ में आ गया कि एक बहुत ही खराब पिक्चर बन रही है कि एक मीडिया हाउस जो जुड़ा हुआ है रशियन गवर्नमेंट से, ये इंडिया के अगेंस्ट एक ट्रेलर लॉन्च करता है जहां पर यह कहा जा रहा है कि जो इसराइल कर रहा है फिलिस्तीन में, इंडिया कर रहा है kashmir में। तो इन लोगों ने पैनिक में आकर अपने स्टेट मीडिया को बोल दिया कि ऑल टुगेदर पूरा प्रोजेक्ट कैंसिल कर दो, क्योंकि एक बार को इंडिया के साथ रिलेशंस बहुत हद तक खराब भी हो सकते हैं और pakistan इस वीडियो का फायदा भी उठा सकता है अपने खुद के प्रोपेगेंडा में। और यहाँ पर आप देख पाओगे ट्विटर अकाउंट है रेड फिश का। आज के समय रशियन गवर्नमेंट बहुत से न्यूज़ आउटलेट्स को कंट्रोल करती है, उनको फंड करती है। फॉर एग्जांपल आरटी तो है ही, Russia टुडे, उसके अलावा कई और न्यूज़ आउटलेट्स हैं। वहाँ पे आप देखोगे वो न्यूज़ आउटलेट जब भी फेसबुक, ट्विटर जहाँ भी ऑपरेट करेंगे उनके नीचे लिखा होगा russia स्टेट एफिलिएटेड मीडिया। अब वैसे आप अगर देखो रेड फिश का सिंपली एक काम है, ये सिर्फ और सिर्फ टारगेट करते हैं इसराइल को। आप देखोगे जो भी ये कंटेंट बनाएंगे, डॉक्यूमेंट्रीज बनाएंगे, 70 टू 80% हिट करती है इसराइल को। इसराइल और russia के रिलेशंस बाय द वे बहुत खराब है। इसराइल बॉम्बिंग करता है सीरिया की, russia काफ़ी बार सीरिया को डिफेंड करने की कोशिश करता है। तो रेड फिश यूजुअली इसराइल को हिट करता था। अचानक से इन लोगों ने डिसाइड किया कि डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं kashmir issue को लेकर और उसमें इंडिया को दिखाएंगे बहुत ही खराब तरीके से, और उस डॉक्यूमेंट्री का इन्होंने ट्रेलर रिलीज किया और उसके बाद देखा कि इंडिया के सोशल मीडिया में इस बात को प्रॉपरली रेज किया गया कि इंडिया russia के रिलेशन इतने खराब हो गए कि Russia state affiliated media Kashmir को लेकर इंडिया को टारगेट कर रहा है। अब जैसे ये न्यूज़ फैली उसके बाद आपको पता होगा कि russia की जो एम्बेसी है इन इंडिया, इन्होंने ये क्लियर कर दी बात कि देखिए रेड फिश स्ट्रीम को रशियन गवर्नमेंट से जोड़ के मत देखो। इन्होंने हालांकि ये भी नहीं कहा कि ये हमसे जुड़ा हुआ नहीं है, बस ये कह दिया कि रेड फिश स्ट्रीम खुद अपने आप डिसीजन लेता है। और मेरे हिसाब से हुआ भी यही होगा। यहाँ पर देखिए क्लियरली हुआ क्या है, रेड फिश ऑब्वियसली किसी ना किसी एंगल से russia से जुड़ा हुआ है, नहीं तो ट्विटर बिना बात पे रशियन स्टेट एफिलिएटेड मीडिया इनको नहीं टैग देता। तो इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ है कि रेड फिश का जो भी यहाँ पर कंटेंट हेड होगा उसने मॉस्को से रशियन गवर्नमेंट से बिना परमिशन लिए ये जो डॉक्यूमेंट्री है अगेंस्ट इंडिया ये बना दी होगी। उसके बाद लोगों ने यहाँ पर रेड फिश को रशियन गवर्नमेंट से जोड़ के देखना स्टार्ट कर दिया। russia ने पहले कोशिश करी कि रेड फिश से ही दूर हो जाते हैं, डिसएसोसिएट कर देते हैं, मगर जब ये काम नहीं किया, अब अजीब बात देखिए कितनी मतलब फनी बात है, अगर रेड फिश रशियन गवर्नमेंट से रिलेटेड नहीं है तो इन्होंने अचानक से ये क्यों बोल दिया कि जी देखिए हम पूरी डॉक्यूमेंट्री कैंसिल कर रहे हैं, ट्रेलर डिलीट कर दिया ऑल टुगेदर और कहा कि हम अभी के लिए कुछ रिलीज नहीं करेंगे। और उसके बाद जो इन्होंने स्टेटमेंट रिलीज करी है अपनी वेबसाइट पर रेड फिश ने, वहां पर यह भी कहा कि देखिए बिना वजह यहाँ पर अमेरिकन जो जर्नलिस्ट है ये russia को टारगेट कर रहे हैं इस इशू को लेकर, क्योंकि अमेरिकन जर्नलिस्ट ने इस सब में काफ़ी आनंद लिया ये देख कर के देखिए फाइनली इंडिया और russia के रिलेशंस खराब हो रहे हैं, क्योंकि इसका मतलब यह है कि इंडिया फाइनली ये प्रॉपर पिवट कर पाएगा टुवर्ड्स यूएस। तो रेड फिश ने अपनी स्टेटमेंट में ये कहा यहाँ पर कि देखिए बिना वजह यहाँ पर एक लिंक बिठाया जा रहा है russia और रेड फिश के बीच में, जबकि हमारे बीच में कोई लिंक नहीं है। फिर आगे खुद ये भी ऐड कर दिया कि लोग ये भी कह रहे हैं कि ये डॉक्यूमेंट्री ऐसे टाइम में आ रही है जब पुतिन की मीटिंग होगी with Pakistani premier Imran Khan. But either way यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है russia का यहाँ पे कंट्रोल तो है रेड फिश पर, मगर कंटेंट को ये लोग डे टू डे बेसिस पर चेक नहीं करते होंगे। तो रेड फिश से यहाँ पर गलती हो गई, एंटी इंडिया वीडियो डाल दी, पकड़े गए। अब russia ने सीधा सीधा इनको ये कहा कि ये वीडियो डिलीट करिए, pakistan के प्राइम मिनिस्टर russia में आ रहे हैं, ऐसे टाइम में ऐसी वीडियो डालोगे kashmir से रिलेटेड तो इससे इंडिया के साथ रिलेशंस बहुत ज़्यादा खराब हो जाएंगे। और मैं आपको ये बता दूं कि Imran Khan बिल्कुल फरवरी के महीने में ही russia को विजिट करेंगे। और देखिए अब इनकी विजिट को लेकर भी ना इंडिया में काफ़ी बड़े सवाल है कि क्या russia प्रो pakistan हो जाएगा। देखो मैं पहली बात तो क्लियर कर दूं कि आप अगर कंपेयर करोगे Imran Khan की प्राइम मिनिस्टरशिप को विद नवाज शरीफ, नवाज शरीफ बहुत ज़्यादा बार मिलते थे वर्ल्ड लीडर से compare to Imran Khan. For example यहाँ पर आप देख पाओगे ये मीटिंग हो रही है नवाज शरीफ की व्लादिमीर पुतिन के साथ 2017 में एससीओ समिट के दौरान। ऐसी मीटिंग आज तक Imran Khan की नहीं हो पाई। उससे पहले आप अगर जाओगे तो नवाज शरीफ बिल्कुल 1999 में russia भी जा चुके हैं, बहुत बार ये व्लादिमीर पुतिन से मिले थे। और 2016 से ही आप अगर देखो तो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ओपिनियन पीसीस के थ्रू अल जजीरा में और जगह ये लिख रहे हैं कि बस russia और pakistan धीरे धीरे मिल रहे हैं, धीरे धीरे गले लग रहे हैं, जबकि तब से लेकर अब तक आप देख रहे हो कुछ ज़्यादा कंक्रीट तरक्की यहाँ पर हुई नहीं है। Imran Khan की विजिट में भी क्या होगा कि pakistan सिंपली लोन मांगने जाएगा russia से। इनको आज के समय एक गैस पाइपलाइन बनानी है pakistan में, उसको कंस्ट्रक्ट russia और पाकिस्तानी कंपनीज मिलके करेगी, तो उसके लिए ये लोग लोन मांगने के लिए जा रहे हैं। कुछ लोन आएगा कजाकिस्तान से, कुछ लोन आएगा russia से, कुछ लोन आएगा china से। और बाय the way ध्यान रखिएगा, russia और कजाकिस्तान ये दो देश हैं जिनको इंडिया खुद लोन देता है। तो मैं कहीं से भी Imran Khan की जो विजिट है टू russia इसको सीरियसली नहीं लूंगा। ये कोई इंडिया russia रिलेशंस के लिए थ्रेट नहीं है। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है ओवरऑल कि इंडिया russia रिलेशंस अपनी जगह बहुत स्ट्रांग है। इंडिया russia रिलेशंस का मेन मैं बता रहा हूं कि टेस्ट आएगा यूक्रेन क्राइसिस को लेकर, जब russia फाइनली अटैक स्टार्ट कर देता है यूक्रेन पर। तो खैर अभी के लिए क्लियरली आप देख सकते हैं कि russia की सरकार, russia का स्टेट मीडिया कितना ज़्यादा केयर करता है इंडियन सेंटिमेंट का, इंडियन मीडिया का, कि जैसे ये न्यूज़ फैली कि एक रशियन स्टेट एफिलिएटेड मीडिया ने एक एंटी इंडिया डॉक्यूमेंट्री का ट्रेलर रिलीज किया है, इन लोगों ने पूरा प्रोजेक्ट ड्रॉप कर दिया, एवरीथिंग हैज बीन डिलीटेड। और हाँ, इन्होंने अपनी तरफ से रीज़न ये दे दिया कि देखिए हमारे जर्नलिस्ट को धमकी मिल रही थी, इस वजह से हमने डिलीट किया है। अगर चलो ठीक है, जर्नलिस्ट को धमकी मिल रही थी तो एक बार को मूवी रिलीज ना करते, ट्रेलर डिलीट करने की आवश्यकता नहीं थी। तो देखिए क्लियरली russia की गलती थी and they have corrected their mistake. Finally यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का एक बहुत ही स्पेशल ऑफर रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, जिसके अंडर आपको सीधा फ्लैट 4500 रुपीज़ का डिस्काउंट मिलता है ऑन upsc कॉम्बो सब्सक्रिप्शन। उसके ऊपर एडिशनल 10% डिस्काउंट आपको और मिलेगा और जो हमारी टेस्ट सीरीज Unacademy की, ये भी आपको फ्री मिलेगी अगर आप एक साल या एक साल से ऊपर का कोर्स परचेज करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc CSE प्लस, इस लिंक पे क्लिक करो और यहाँ पे ये जो कॉम्बो कोर्स है ये आप कर पाएंगे परचेज, जिसके अंदर आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए अभी आपके पास टाइम है 2-3 साल का, आराम से आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो जो 24 मंथ का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज, मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 and the prices will start falling. So काफ़ी अच्छा भी डिस्काउंट चल रहा है। If you want to buy these courses now is a great time to buy them. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.